नमस्कार दोस्तों, all India anganwadi news channel की आज सुबह की एक बहुत बड़ी खुशखबरी में आप सबका स्वागत है। हाई कोर्ट की तरफ से जारी एक यहां पर आदेश लेकर के आ चुके हैं आंगनबाड़ी बहनों, आप सबके काम की खबर है। देखिएगा यहां पर क्या मिलने वाला है आने वाले समय में। 3 लाख रुपए रिटायरमेंट पर शायद आपको मिल जाए। इस मैटर को लेकर के हमारे पास आपको सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि हाई कोर्ट का वो आदेश की कॉपी भी मेरे पास आई है जो कि टोटल अंग्रेजी में है, जो आप लोगों को समझ में बहुत सी बहनों को नहीं आएगा, तो हम इसको पढ़ने की बजाय आपको इसका हिंदी रूपांतरण बता देंगे। इसके अलावा बता दें आपको, महिला आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ ने अपनी जो याचिका डाली थी उसी पर जो है कोर्ट ने कुछ कहा है और क्या कहा है वो भी बताएंगे। और साथ ही आपको यह भी बता दें कि इसमें यूनियन ने क्या-क्या कहा हुआ है अपने इस जारी किए गए आदेश में, वो भी आपको बताएंगे। और इसके साथ ही यहां पर हमारे पास कुछ बहनों ने मैसेज भी किए हैं। शोभा रानी बहन है, उन्होंने मैसेज किया है कि प्रणाम, सभी बहनों को बधाई हो। माननीय जो है यहां पर गिरीश पांडे जी, माया दीदी की बंपर जीत हुई है कि रिटायर वाली जो बहनें हैं उनका पेंशन लागू हो गया है, बधाई हो बहनों, बंपर जीत हुई है। उषा सिंह जिलाध्यक्ष वाराणसी, ऐसे उनके तरफ से यह मैसेज टाइप किया गया है। आपको दिखाएंगे कि आदेश में क्या निकला है और कितना निकला है, क्या ये चीजें लागू हो गई हैं या नहीं, क्योंकि इसमें जो है लिखा हुआ है कि देख लीजिएगा बंपर जीत हुई है और ऐसे करके बताया जा रहा है रिटायर पेंशन जो है पेंशन लागू हो गया, इसमें यह बोला जा रहा है रिटायर बहनों का पेंशन लागू हो गया है। तो भाई देखेंगे क्या है क्या नहीं है। बहन ने लिखा है भैया जी ये मैसेज आया है, बताएं गलत है या सही है। तो अभी हम पढ़ करके बताएंगे कि आदेश में क्या है। सुनंदा तिवारी बहन महिला आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ से हैं और उन्होंने भी जानकारी भेजी है। इसके अलावा कुछ भाई बहन है, उन्होंने इसका हिंदी रूपांतरण भी भेजा है। यही वाला आपका उन्नीस अड़तीस वगैरह दो हजार इक्कीस की जो याचिका पर सुनवाई की गई है और ये जो गिरीश कुमार पांडे वाले यूनियन की है। आगे चलते हैं और आपको बताते हैं। पीछे पहले आपको दिखा दें, ये रही कॉपी। आप में से कोई भाई बहन अगर अंग्रेजी ज्यादा जानते हो तो आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए और खुद पढ़ लीजिए, क्योंकि हम बताने वाले हिंदी रूपांतरण, क्योंकि सब बहनों को उसका मतलब भी समझ में आए। अब यहां पर आप देख लीजिएगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये सब इसमें लिखा हुआ, ये कोर्ट का आदेश आया है। इसमें देखिए यहां पर जिक्र तो मुझे साफ साफ दिखाई दे रहा है 3 लाख रुपए का, लेकिन अभी बताएंगे ये लागू हुआ है या होने के लिए राज्य सरकार को जो है माननीय न्यायालय ने कहा है, तो वो सब आपको हम बताएंगे। साथ ही साथ अब आगे चलते हैं और इसके नीचे भी आप देख लीजिएगा, सरोज यादव जी ऐसे लिखा, गोविंद माथुर जी ऐसे यहां पर नीचे भी दिया, और डेट वगैरह जो जारी हुई है ऑर्डर डेट वो आपकी 22 तारीख है, तो 22 तारीख को ये निकला है। अब आप खुद सोचिए ये आपके पास पहुंच कब रहा है, 28 तारीख को पहुंच रहा हूं। मेरे पास ही कल 27 को शाम को आया है मैटर, तो आज आप लोगों को हम 28 को दे रहे हैं। अब इसमें देखिए सबसे पहले ये कि यूनियन ने क्या कहा है, वो मुद्दा भी यहां पर जरूरी है कि यूनियन अपने इस आदेश में जो है सरकार के यानी न्यायालय के आदेश पर उन्होंने क्या कहा है। इसमें इन्होंने लिखा है कि जो है प्रकाशनार्थ वगैरह। मुख्य न्यायाधीश की बेंच ने आंगनबाड़ी कार्यकर्ती के बिना सेवा निवृत्त लाभ के रिटायर किए जाने को गैर जो है संवैधानिक मानते हुए सरकार से जवाब मांगा है। तो साफ सुथरी बात है, इन्होंने ऊपर जो लिखा उसमें यही समझ में आ रहा है कि जो है सरकार से जवाब मांगा गया है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ती को बिना जो है किसी लाभ के आप कैसे रिटायर कर सकते हो। और नीचे लिखा है महिला आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ ने उच्च न्यायालय में याचिका स्वीकार किए जाने पर हर्ष भी व्यक्त किया है। तो अब यहां पर देखिए नीचे उन्होंने लिखा है कि लखनऊ से खबर है, 27 जनवरी महिला आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ उत्तर प्रदेश के अध्यक्ष गिरीश कुमार पांडे जी की ओर से जो है दाखिल जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए इलाहाबाद हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश की बेंच ने आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों और सहायिकाओं को खाली हाथ सेवानिवृत्ति कर दिए जाने को गैर जो है संवैधानिक मानते हुए सरकार से जवाब तलब किया है। गौरतलब है कि सर, महिला आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ उत्तर प्रदेश लगातार सरकार से आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों की सेवा संबंधी शर्तों की नियमावली बनाए जाने और कार्यकर्तियों का मानदेय न्यूनतम श्रम के मूल्य के बराबर किए जाने की मांग सरकार से करती आ रही है। इसी बीच विशेष सचिव बाल विकास पुष्टाहार द्वारा कोरोना वायरस की रोकथाम में ड्यूटी कर रही आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों को बासठ साल की उम्र पहुंचने पर सेवा से बर्खास्त किए जाने का फरमान सुना दिया गया, जो शासनादेश सुप्रीम कोर्ट के जो है आदेश पर हाईकोर्ट में विचाराधीन है। इस जो है बावन मुख्यमंत्री जी को यहां पर ज्ञापन देकर जो है प्रदेश के पचास हजार आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों ने महिला आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ की ओर से ऐतराज जताया, लेकिन सरकार के अधिकारियों ने एक न सुनी। इस अवसर पर याचिकाकर्ता गिरीश कुमार पांडे, अध्यक्ष महिला आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ ने माननीय उच्च न्यायालय इलाहाबाद के लखनऊ खंडपीठ में उनके द्वारा दायर याचिका को स्वीकार किए जाने और सरकार से जवाब मांगे जाने का स्वागत किया है। इस आदेश को आशा वगैरह की किरण माना जो है बताया है। मतलब यह साफ सुथरा बता दूं कि अभी ये 3 लाख रुपया रिटायरमेंट पर जो आपको मिलेगा ये जो है लागू नहीं हुआ है। जैसा कि अभी मैंने एक मैसेज आपको पढ़ाया, मैसेज की मैं एक बार झलक आपको और दिखा दूं क्योंकि ऐसे लोग फेक मैसेज भी फैलाते हैं। हमारे पास ये बहन के जो है पास से आया, शोभा रानी बहन है, उन्होंने भेजा है, लेकिन ये उन्होंने टाइप नहीं किया है, टाइप किया है उषा सिंह बहन है, अध्यक्ष है वाराणसी से। उन्होंने लिखा है कि प्रणाम सभी बहनों को, बधाई हो, माननीय गिरीश कुमार पांडे जी की माया दीदी की बंपर जीत हुई है कि रिटायर बहनों का पेंशन लागू हो गया है। तो अभी पेंशन आपका रिटायर बहनों का लागू नहीं हो गया, होता कुछ और है और हमारे कुछ लोग जो ऐसे गलत तरीके से भ्रामक प्रचार प्रसार करने लग जाते हैं। अभी आपने देखा ये रहा यूनियन का लेटर, यूनियन के लेटर में ये बिल्कुल भी नहीं लिखा कि आपको 3 लाख रुपया जो है लागू हो गया है तो पेंशन लागू हो गया, ऐसा कहां जिक्र हुआ है। और आगे पढ़ते हैं और बताते हैं। इसको जो है यूनियन ने कहा है कि आशा की ये किरण बताई जा रही है और इस फैसले को वो जो है यहां पर उसका स्वागत किया है कि सरकार से जवाब मांगा गया है कि बिना जो है इनको किसी लाभ के आपने कैसे रिटायर कर दिया। उन्होंने बताया है कि जो है पश्चिम बंगाल में, देखो उन्होंने यह भी बताया है कि पश्चिम बंगाल में 3 लाख जो है एक मुक्त ग्रेच्युटी वगैरह दी जा रही है और कुछ राज्यों में आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के आश्रितों को नौकरी में प्राथमिकता दी जा रही है। कई राज्यों में मासिक पेंशन के रूप में कुछ धनराशि देकर सम्मान के साथ आंगनबाड़ी कार्यकर्ती को सेवानिवृत्त किया जा रहा है, लेकिन उत्तर प्रदेश सरकार के विशेष सचिव द्वारा कोरोना काल में आंगनबाड़ी कार्यकर्ती को जो कि गरीब और जो है दबे कुचले वर्ग से आती हैं, उनके हाल पर छोड़कर वृद्धाश्रम में जो है असहाय व्यवस्था में डाल दिया है और जो है वृद्धावस्था में सॉरी लिखा हुआ है और सेवा में जो है बर्खास्तगी करते हुए रिटायर भी कर दिया गया, जो कि जो है अपमानजनक है। उन्होंने कहा कि वृद्धावस्था में सबसे अधिक जो है दवाओं पर निर्भरता रहती है और मानदेय छिन्न जाने के बाद उनका कहना है कि उनका जो सरकार जो उनके जीवन के तीस साल कड़ी सेवा लेने के उपरांत दूध में मक्खी की तरह जिस तरह से कार्यकर्ती को निकालकर उन्हें जो है उसके खिलाफ उन्हें जन जो है फेंक दिया और जिसके जनहित याचिका भी उनको करनी पड़ी है। उन्होंने उम्मीद जताई है कि उत्तर प्रदेश सरकार अपना जो है अड़ियल रवैया छोड़कर प्रदेश में तीन लाख जो है छिहत्तर हजार से ज्यादा आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका बहनें, मिनी बहनें, इनको जो है जो है सीनियर सिटीजन बनने के बाद उनके भोजन, दवा और आश्रय के लिए मासिक पेंशन और सेवानिवृत्ति के उपरांत प्राप्त होने वाले एक मुक्त धनराशि का भुगतान करने का निर्णय लेगी। तो ऐसा उनका मानना है कि आगे आने वाले समय में निर्णय लेगी और ये एक उम्मीद की किरण है। गिरीश कुमार पांडे जी के द्वारा जारी आदेश है। तो इसमें जो यूनियन ने लेटर में जिक्र किया ये सत्य है। बाकी तमाम ऐसे फेक मैसेज भी टहल रहे हैं जिसमें उषा सिंह जिला अध्यक्ष वाराणसी लिखा है और इसमें ये ये भी लिखा है कि पेंशन लागू हो गया है, बधाई हो बहनों को। तो ऐसा चीजें हैं, पेंशन वेंशन लागू नहीं हुआ है, ऐसी गलतफहमियां मत पालना। आदेश दिया है कोर्ट ने, पूछा है, जवाब मांगा है। जवाब आपको याद होगा सुषमा कुरील बहन ने भी उनकी याचिका पर भी तो सरकार से मांगा गया था, एक दिन का टाइम मिला था, लेकिन बीत गए हैं आपके तीन चार महीने, अभी भी सरकार की तरफ से कोई भी जवाब दाखिल नहीं हुआ। उसको छोड़ो, 2012-13 में आपके इसी मैटर को लेकर के कोर्ट को अभी तक जवाब दाखिल नहीं हुआ। वहां तो जो है आप लोगों के कितने साल हो गए, आप खुद से अंदाजा लगा लीजिएगा। तो अब यह बताना चाहेंगे सरकार पर डिपेंड करता है कि वो आपको तीन लाख रुपया रिटायरमेंट पर देंगे या नहीं देंगे, या ऐसे ही सिर्फ जो है टाइम पर टाइम बीत जाएगा। फिलहाल उम्मीद की किरण है कि कम से कम कोर्ट ने कुछ तो कहा, कोई तो बात कही, लेकिन सरकार इस पर कितना एक्शन लेती है यह उन पर डिपेंड करता है। पिछली बार आपने देखा था सुषमा कुरील बहन पर कोई भी अभी तक उनके अगले सुनवाई को लेकर, मैटर को लेकर कोई भी बातें नहीं आई, ना सरकार की तरफ से कोई जवाब गया कि आप इनको कैसे रिटायर कर रहे हो, इनकी मानदेय सेवाएं कैसे समाप्त कर सकते हो, जब तक जो है न्यायालय में कोई ठोस जो है वहां पर कार्रवाई नहीं होती। दो हजार बारह तेरह वाला जो मैटर का लफड़ा चल रहा था ना का आदेश का, उसी पर तो अभी कोई जवाब भी दाखिल नहीं हुआ था और सब कुछ हो गया। अब आपको हम दिखाते हैं सरकारी जो आप लोगों का सॉरी न्यायालय से जो आदेश आया है उसका हिंदी रूपांतरण आपको बता रहे कि उसमें क्या लिखा है। इसमें देखिए लिखा है कि ब्रजेश कुमार तिवारी काउंसिल वगैरह फॉर रेस्पोंडेंट वगैरह जो भी चाहे, उन्नीस अड़तीस इनकी याचिका संख्या है। और साथ ही बताना चाहेंगे नीचे देखिए क्या लिखा हुआ है, इसमें हम यहां से पढ़ते हैं कि उत्तर प्रदेश सरकार ऐसी आंगनबाड़ी की हजारों आंगनबाड़ी सेवाओं का उपयोग कर रही है जो कि जो है बारह मासी से संबंधित है, लॉन्च किया गया और मजदूरी का भुगतान भी मानदेय है। ऐसी महिलाओं को हालांकि जो है कार्यकर्तियों से यहां पर गलत लिख गया है, कार्यकर्तियों से लिखना चाहिए था, सेवानिवृत्ति किया जा रहा है। प्रकृति की जो यहां पर प्रकृति की प्रकृति, लेकिन किसी भी जो है नियमित कैडर पोस्ट आ, पोस्ट वगैरह को सेवानिवृत्ति की आयु प्राप्त करने पर मुख्य सेविका के तहत भुगतान नहीं किया जा रहा है, लेकिन पेंशन और भविष्य निधि आदि जैसे कोई जो है पोस्ट जो है रिटायरल वगैरह लाभ उन्हें नहीं दिए जाते हैं। यह माना जाता है कि अन्य राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में भी जो है आंगनबाड़ी ऐसे लिखा हुआ है कार्यकर्तियों के लिए नियमित वेतनमान निर्धारित है और कुछ राज्यों में सेवानिवृत्ति लाभ और अन्य लाभ भी दिए जाते हैं। उनके तर्क को पुष्ट करने के लिए याचिकाकर्ता के लिए जो है सीखा वकील ने संयुक्त याचिका सॉरी संयुक्त सचिव का तीस नौ दो हजार बीस उल्लेख किया। महिला बाल विकास और समाज कल्याण विभाग पश्चिम बंगाल सरकार पश्चिम बंगाल की वर्कर गवर, जो है गवर्नमेंट द्वारा आंगनबाड़ी सहायिका को जो है आंगनबाड़ी पत्र के लिए रुपए, यहां पर उनका कहना है कि ये 3 लाख रुपए का वन टाइम टर्मिनल अनुदान प्रदान किया है और याचिकाकर्ता के लिए सीखा परामर्श के अनुसार पश्चात लाभ का भुगतान न करना भारत सरकार के जो है अनुच्छेद 21 के तहत आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों के बहुमूल्य अधिकार का उल्लंघन करता है। स्वीकार करते हुए उत्तरदायित्व को नोटिस जारी करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उत्तर जो है दाताओं को उनके वकील द्वारा दर्शाया गया है। यदि यह याचिका को मार्च 2021 के दूसरे सप्ताह में अंतिम निपटा जो है निपटान के लिए सूचीबद्ध किया जाना है। इस बीच उत्तरदाता याचिका के लिए काउंटर दायर कर सकते हैं। आदेश दिनांक बाईस एक दो हजार इक्कीस जो है अरुण यादव, ये है आपके लेटर में। तो रही बात लेटर की, लेटर को हम जो भी आया है कोर्ट से नोटिस उसको भी हम अपने एफबी अकाउंट पर डालने वाले हैं। तो आप अगर चाहते हो कि इसको देखना पढ़ना, अगर स्क्रीनशॉट आप नहीं ले पाए हो तो आप आ जाना हमारे एफबी अकाउंट पर, यानी फेसबुक अकाउंट पर। फेसबुक पर आइए, वहां पर देख लीजिएगा, और ज्यादा और भी जरूरत होगी तो स्टेटस पर भी हम लगा देंगे। और आगे आप लोगों को फिर अगले वीडियो में मिलेंगे। फिलहाल के लिए ये भ्रम मत पाल लेना कि 3 लाख रुपया आप लोगों का लागू हो गया, क्योंकि ऐसे मैसेज मेरे पास काफी बहनें भेजना शुरू कर दिए हैं जिसमें लिखा हुआ है कि जो है बंपर जीत हो गई है और रिटायर बहनों को पेंशन लागू हो गया है, जबकि लागू वागू भी नहीं हुआ है, सिर्फ कोर्ट ने आदेश किया है कि इस पर सरकार अपना वो दे। लेकिन अब सरकार क्या करेगी वो तो आप लोग बहुत अच्छे से जानते हो, क्योंकि इतनी याचिकाएं पड़ी हैं और तमाम याचिकाओं पर सुनवाई में भी कभी जवाब मांगा गया लेकिन सरकार ने जवाब नहीं दिया। उतना छोड़ो, दो हजार जो बारह तेरह वाला जो मैटर था जो कोर्ट में चल रहा था उस पर तो आज तक सरकार ने जवाब नहीं दाखिल किया कि इनकी सेवानिवृत्ति कैसे हो, क्या हो, मानदेय समय क्या लेकर के चीजें की जानी है। तो अब आप खुद सोचिए, ऐसे 3 लाख रुपए हमें नहीं लगता उत्तर प्रदेश सरकार देगी। और इन चीजों को साइड में रखो, हमारे यूनियनों को, हमारी जो है लोगों को यह भी सोचना चाहिए। 1500 प्रोत्साहन राशि भी सरकार ने बढ़ाया था, मुख्यमंत्री ने घोषणा किया था 1500 आंगनबाड़ी बहनों को देने के लिए, वो पैसा आज तक आंगनबाड़ी बहनों के खातों में नहीं आया। उसके लिए हमारे यूनियन और हमारे लोग कितने प्रयासरत हैं, जरा इस पर भी अपना थोड़ा बहुत सुझाव देना और उसके लिए भी कुछ बताना, क्योंकि इतने 2 साल बीत गए हैं और आप में से कोई भी जो है हमारे यूनियन के भाई बहन 1500 प्रोत्साहन राशि पर एक भी सवाल नहीं कर रहे, चुप्पी साध करके सरकार में इसमें बैठे हुए हैं, न सरकार को जो है इसके मुद्दे पर लेकर के घेरने की कोशिश भी कर रहे हैं। तो हम यही चाहते हैं कि 1500 रुपए को सब भूल चुके हैं एकदम से, और हम याद भी दिलाते हैं तब भी कोई उसकी ओर ध्यान नहीं देता है। मैटर ऐसे सामने आते हैं जो मिलने वाले भी नहीं होते हैं, ऐसी चीजें सामने आती हैं। हम चाहते हैं कि 1500 प्रोत्साहन पर भी जोर दो, क्योंकि उसको तो मुख्यमंत्री जी ने स्वयं घोषणा किया था, उसके बावजूद भी किसी बहन को नहीं मिला, और ये आप लोगों के लिए एक बढ़िया मुद्दा है, इस पर भी आप लोग सोचिए। बाकी रिटायरमेंट पर कुछ मिल जाए ये तो अच्छा ही है, हम भी चाहते हो और आप सब भी चाहते हैं, ये भी आप साइड में लो, लेकिन 1500 को आप सब कैसे भूल गए हो, उसके लिए आप क्या मेहनत कर रहे हो और कितनी मेहनत कर रहे हो अपनी बहनों के लिए, हमारे लिए नहीं अपनी बहनों के लिए। तो यहां पर आप लोगों को फिर हम अगले वीडियो में मिलने वाले। आज का वीडियो बस इतना ही, धन्यवाद।